Hello all of you, welcome to my channel. मैं आज आप लोगों के लिए लेकर आ चुकी हूँ एक कलेक्टिव रीडिंग जिसका टॉपिक रहने वाला है कि वह रात में सोने से पहले आपके बारे में क्या सोचते हैं। ओके, ये ये टॉपिक मुझे किसी ने सजेस्ट किया था कि मैम बहुत दिन हो गए आपने इस टॉपिक पे रीडिंग नहीं की, तो चलिए व्यूअर्स लेट्स do it कि वह रात में सोने से पहले आपके बारे में क्या सोचते हैं। ये रीडिंग जनरल रहेगी, आप सभी के साथ रेजोनेट नहीं होगी, लेकिन हो सकता है आप में से काफ़ी लोगों के साथ मैच करे। ओके, ये रीडिंग सभी साइंस के लिए है व्यूअर्स, चाहे आपका कोई भी ज़ोडिएक साइन हो, ये रीडिंग आपसे मैच कर सकती है। ठीक है, ये रीडिंग सभी एज ग्रुप के लोगों के लिए है, फिर चाहे आपकी कोई भी उम्र हो आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। साथ ही साथ ये रीडिंग timeless रहेगी, यानी जब भी आप इस वीडियो तक पहुंचेंगे ये तभी आपसे रेजोनेट करेगा। फिर चाहे आप इस वीडियो तक एक साल, दो साल, पाँच साल, दस साल, कितने भी समय बाद पहुंचें, आप जब भी इस वीडियो को देख रहे हैं ये आपके साथ तभी रेजोनेट करेगा। ओके व्यूअर्स, साथ ही साथ मैं आपसे कहना चाहूँगी कि अगर आप Dream tarot channel पर पहली बार आए हैं और अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, देन मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि सब्सक्राइब करें Dream tarot channel को और बन जाएं Dream tarot फैमिली का हिस्सा, क्योंकि मैं ऐसे ही डिफरेंट टॉपिक्स पर रीडिंग लेकर आती रहती हूँ। रीडिंग्स के दौरान intuitive messages, channel messages and channel songs provide करती हूँ, जो मैं नहीं चाहती कि आप मिस कर पाएँ। इसीलिए सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो लेकर आऊँ सबसे पहले आप उसे देख पाएँ। Okay viewers, give me a second. चलिए शफलिंग स्टार्ट करते हुए देखते हैं कि वह रात में सोने से पहले आपके बारे में क्या सोचते हैं। वह रात में सोने से पहले आपके बारे में क्या सोचते हैं? वह रात में सोने से पहले आपके बारे में क्या सोचते हैं? दो कार्ड्स हैं, नहीं। हम्म, दी एम्परर, पहला कार्ड है एम्परर का। आजकल ये कार्ड बहुत आ रहा है, एम्परर का कार्ड आजकल बहुत आ रहा है व्यूअर्स। वह रात में सोने से पहले आपके बारे में क्या सोचते हैं? Let's check. Yes, five of swords, Eight of wands, interesting. चलिए क्लैरिफाई करते हैं एम्परर को सबसे पहले कि एम्परर कार्ड यहाँ क्यों है। नाइन ऑफ कप्स। चलिए फाइव ऑफ सोर्ड्स को क्लैरिफाई करते हैं कि वह रात में सोने से पहले आपके बारे में क्या सोचते हैं। ओ my God, seven of swords. हम्म। चलिए एट ऑफ वैंड्स को भी क्लैरिफाई करते हैं। किंग ऑफ कप्स। बहुत ही इंटरेस्टिंग कार्ड्स आए हैं व्यूअर्स यहाँ पे। एनर्जी ऑफ डेक देख सकते हैं आप, क्वीन ऑफ वैंड्स है। ओके ओके व्यूअर्स, तो पहले बताती हूँ मैं आपको कि आपका या आपके पर्सन का बर्थ मंथ क्या हो सकता है। अप्रैल हो सकता है, अगस्त हो सकता है, जुलाई हो सकता है, मई हो सकता है, सितंबर हो सकता है। जी हाँ, ये कुछ महीने हैं आपके पर्सन का या आपका जन्मदिन इन महीनों में से किसी महीने में हो सकता है। चलिए मैं कोशिश करती हूँ बताने की कि आपकी या आपके पर्सन की डेट ऑफ बर्थ क्या हो सकती है। चार तारीख, चौदह तारीख, चौबीस तारीख, सात तारीख, सत्रह तारीख, सत्ताईस तारीख, आठ तारीख, अठारह तारीख, अट्ठाईस तारीख, पाँच तारीख, पंद्रह तारीख, पच्चीस तारीख, हम्म, नौ तारीख, उन्नीस तारीख, उनतीस तारीख। ये कुछ डेट्स हैं जिसमें आपका या आपके पर्सन का जन्मदिन हो सकता है। अगर ये डेट्स और ये मंथ आपके आपसे मैच ना भी करे तो भी ये रीडिंग आपसे मैच कर सकती है। ओके, हम्म। तो व्यूअर्स, वह रात में सोने से पहले आपके बारे में क्या सोचते हैं? मुझे ऐसा लग रहा है व्यूअर्स कि आपके पर्सन ने कहीं ना कहीं आपको चीट किया है। कुछ लोगों के लिए मुझे बात लग रही है कि आपके पर्सन ने आपको धोखा दिया, आपसे बातें छुपाई हैं, आपको चीट किया है और आपके साथ कॉन्फ्लिक्ट हुआ है उनका, यानी आपके साथ उनका मतभेद हुआ है, विचारों का मतभेद हो सकता है, आर्ग्यूमेंट हो सकता है, या अंडरस्टैंडिंग ना होना, मिसअंडरस्टैंडिंग होना, और बातें छिपाना, आपसे झूठ बोल देना, या उनकी लाइफ में क्या और चल रहा है वो आपको बताना नहीं, आपसे छुपा लेना। I think ऐसा उन्होंने बहुत किया है आपके साथ। हम्म। और मुझे ऐसा भी दिख रहा है व्यूअर्स कि वह रात में सोने से पहले इसी बारे में सोचते रहते हैं कि उन्होंने आपके साथ गलत किया। Something sorry somewhere they are realising their mistake. उनको अपनी गलती का एहसास तो हो रहा है, बट स्टिल वो झुकना नहीं चाहते। वो रात में सोने से पहले व्यूअर्स यही सोचते हैं कि उन्होंने आपके साथ झगड़ा करके, कॉन्फ्लिक्ट करके ठीक नहीं किया, आपको चीट करके ठीक नहीं किया। मुझे लग रहा है आपको रुलाया भी है, जैसे कोई रो रहा हो, क्योंकि मुझे ऐसा गीला या थोड़ा ना मॉइस्चर वाला पिलो नज़र आ रहा है, ऐसा लग रहा है कोई रोया है तकिए पर। तो I think आप रोए भी बहुत हैं इनके चीटिंग की वजह से। समवेयर व्यूअर्स आप चाहते हैं कि ये रियलाइज़ करें, आप जस्टिस चाहते हैं और इनको रियलाइज़ हो भी रहा है। ऐसा नहीं है कि ये रियलाइज़ नहीं कर रहे हैं, इनको रियलाइज़ हो रहा है, लेकिन अब ये झुकना नहीं चाहते। मुझे ऐसा लग रहा है ये ऐसी पोजीशन पे हो सकते हैं जहां इनकी रिस्पेक्ट इनके लिए बहुत मैटर करती है, या ये किसी के आगे दिखाना नहीं चाहते कि मैं सॉरी बोल रहा हूँ या बोल रही हूँ, या मैं सामने से अप्रोच कर रहा हूँ या कर रही हूँ, या माफ़ी मांग रही हूँ। ये ऐसा शो नहीं करना चाहते अपनी पोजीशन को लेके और, अ, कह सकते हैं कि अपनी इमेज को लेके बहुत ज़्यादा कॉन्शियस हैं ये। अपनी इमेज के बारे में बहुत सोचते हैं, ये ध्यान देते हैं। इसीलिए ऐसा हो सकता है कि ऐसा प्रिटेंड कर रहे हो जैसे इन्हें ज़रूरत नहीं है। काफ़ी एटीट्यूड हो सकता है व्यूअर्स इनमें पहले से भी, काफ़ी एटीट्यूड होगा इनमें, और हो सकता है ये गुस्से वाले भी हो सकते हैं काफ़ी। जितना ही इनमें एटीट्यूड है उतना ही इनको शॉर्ट टेम्पर भी है इनका, यानी कि इन्हें गुस्सा जल्दी आ जाता है, गुस्सा इनकी नाक पे बैठा रहता होगा व्यूअर्स। तो ये रात में सोने से पहले यही सोचते हैं कि ऑफकोर्स ये आपके पास जाना चाहते हैं, ऑफकोर्स इन्हें अपनी मिस्टेक रियलाइज हो रही है, बट अपनी पोजीशन को लेके, अपनी इमेज को लेके, अपनी पॉपुलैरिटी को लेके कहीं ना कहीं वल्नरेबल नहीं हो सकते। सामने से आके माफ़ी मांगना या अपनी गलती एक्सेप्ट करना, it's a big thing for them, और वो करना नहीं चाहते। कहीं ना कहीं उनमें एटीट्यूड है और वो उस एटीट्यूड को मेंटेन कर रहे हैं, इंपॉर्टेंस दे रहे हैं अपने एटीट्यूड को, अपनी वैल्यू को ज़्यादा समझ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं ऐसा हो सकता है कि आपको भी एटीट्यूड ही शो कर रहे हैं इस समय भी, लेकिन व्यूअर्स ये सोचते यही हैं कि मैं जाना चाहता हूँ या जाना चाहती हूँ इन तक, इनसे बात करना चाहता हूँ, चाहती हूँ, लेकिन मैं कर नहीं सकता या मैं कर नहीं सकती, क्योंकि वो अपने एटीट्यूड में है और वो यही सब सोच रहे हैं कि वो कर नहीं सकते बट चाहते हैं, उनसे गलती हुई। कहीं ना कहीं मुझे यहाँ पर ऐसा भी दिख रहा है व्यूअर्स, क्वीन ऑफ वैंड्स, कहीं ना कहीं ये बात है, और कितनी बार बोलूँगी मैं कहीं ना कहीं <laughs> there should be a penalty और you know attacks on saying कहीं ना कहीं। <laughs> तो क्वीन ऑफ वैंड्स से मुझे नज़र आ रहा है यहाँ पे कि वो रात में सोने से पहले व्यूअर्स यह भी सोच रहे हैं कि आप कितने ज़्यादा अट्रैक्टिव हो। जी हाँ, वो आपकी तरफ अट्रैक्टेड बहुत फील कर रहे हैं। आपकी personality, the way you talk, जैसे आप बात करते हैं, जैसे आप चलते हैं, बैठते हैं, स्माइल करते हैं, the way you carry yourself, जैसे अपने आप को कैरी करते हैं, ओके, कहीं ना कहीं आपकी ओवरऑल पर्सनालिटी उन्हें इतनी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगती है। मैंने दोबारा कहीं ना कहीं बोला ना, ओ माय गॉड, <laughs> आपकी पर्सनालिटी उन्हें इतनी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगती है that they can't resist but still अपने एटीट्यूड में बैठे हैं। तो व्यूअर्स ये कुछ ज़बरदस्ती का एटीट्यूड मुझे लग रहा है, जहाँ पर they don't want to show you attitude but they are showing you. ये चाहते नहीं है कि आपको एटीट्यूड दिखाएं, ईगो दिखाएं, बट दिखा रहे हैं। तो ऐसा लग रहा है बहुत ही फोर्सफुल एटीट्यूड है ये। <laughs> मतलब दिल नहीं कहता है कि ये आपको एटीट्यूड दिखाएं, पर फिर भी दिखा रहे हैं। बट ये तो आपकी तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड फील कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा। कहीं ना कहीं आपके कॉन्फिडेंस से, आपकी ब्यूटी से बहुत ज़्यादा मेस्मराइज्ड हैं ये, बहुत पसंद करते हैं। और पैशन तो बहुत है इस कनेक्शन में, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन फील कर रहे हैं आपके प्रति। And they see you as a very beautiful person inside out, यानी कि आपको अंदर से और बाहर से दोनों तरफ से ही आपको बहुत खूबसूरत समझते हैं।
और ये रात को यही सब सोच रहे हैं सोने से पहले कि आप कितने सुंदर हो। हो सकता है ये आपको स्टॉक कर रहे हैं सोशल मीडिया पे या डिफरेंट किसी प्लेटफॉर्म पे, बट ये आपको स्टॉक ज़रूर कर रहे हैं, आप पर नज़र बनाए रखी है, बट एक्शन नहीं ले सकते, क्या करें, ईगो प्रॉब्लम। यहाँ पर ऐसा भी दिख रहा है व्यूअर्स कि ये आपसे बात करना चाहते हैं। इनके दिल में व्यूअर्स जब कभी भी अगर इन्होंने कन्फेस किया तो आपको पता लगेगा कि इनके दिल में कितनी बातें हैं जो ये आपसे कहना चाहते हैं। देयर इज़ अ लॉट जो वो कन्फेस करना चाहते हैं आपसे, आपको बताना चाहते हैं, ठीक है। और साफ सी बात ये है कि ये टाइम पास नहीं करना चाहते आपके साथ। इनका ये जो भी चल, चल रहा है इनके दिमाग में, या मैं कह रही हूँ कि इनके दिल में बहुत सारी बातें हैं जो इन्होंने अब तक कन्फेस नहीं की हैं, ये सब व्यूअर्स सीरियस है। जो बातें इनके दिल में हैं, जो इमोशंस इनके दिल में हैं आपके लिए, ये सब सीरियस है। ये एक्ट नहीं कर रहे हैं, बट ये एक्ट कर रहे हैं कि इन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये इमोशंस को छुपाने की एक्टिंग कर रहे हैं, लेकिन इनके इमोशंस रियल हैं। तो ये रात में सोने से पहले यही सोच रहे हैं कि ये आपसे बहुत सारी बातें करना चाहते हैं, बहुत कुछ है जो आपको एक्सप्रेस करना है। और ये सब इनकी इमेजिनेशन और इनकी डे ड्रीमिंग की बातें हैं। ये सब सोच रहे हैं पर कुछ नहीं कर रहे, बस ऐसे बैठे हुए हैं। कैसे बैठे हुए हैं viewers, let me show you. Emperor की तरह और ये नाइन ऑफ कप्स की तरह, ये कैसे हाथ फोल्ड करके, <laughs> आई एम द बॉस ऐसे करके। और ये तो एम्परर है ही। I don't take commands, I give orders, I give commands. तो ऐसा मुझे एनर्जी आ रही है इनसे, थोड़ा you know, I don't take commands, I give commands. <laughs> तो इनकी पर्सनालिटी से मुझे कुछ ऐसा ही नज़र आ रहा है। और यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि ऐसा शो कर रहे हैं कि ये तो बहुत ही सेटिस्फाइड हैं अपनी लाइफ में, बहुत ही ज़्यादा खुश हैं, इनको तो किसी चीज़ की कमी नहीं है, कोई ऑप्शंस की कमी नहीं है, ये ऐसा शो कर रहे हैं, <laughs> थोड़ा एटीट्यूड दिखा रहे हैं। बट डीपली ये यही सोच रहे हैं कि इन्हें आपसे बातें करनी है। एट ऑफ वैंड्स है और कहीं ना कहीं किंग ऑफ कप्स से मुझे ये भी दिख रहा है कि इनके इमोशंस और इनके जो भी थॉट्स और फीलिंग्स हैं आपके लिए, ये भी ऑनेस्ट हैं, प्योर हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि ये गलत सोचते हैं आपको लेके, ना ना ना, they have pure intentions towards you. चलिए यहाँ पे हम ये कार्ड्स, चलिए ये वाइट वाले जो मैंने लिखे थे मैसेजेस पहले, इसमें से कोई मैसेज लेते हैं, क्या कहना चाहते हैं। कह रहे हैं <laughs> तुमको भी पेशेंस नहीं है। तो कहीं ना कहीं उन्हें लगता है कि आपको भी व्यूअर्स बहुत जल्दी है, जल्दी जल्दी आंसर चाहिए, जल्दी जल्दी कमिटमेंट चाहिए, जल्दी जल्दी कन्फेशन चाहिए। तो कहीं ना कहीं वो आपसे चाहते हैं थोड़ा पेशेंस रखो, मुझे अभी हिम्मत नहीं है इतनी, या मैं अभी इस पोजीशन में नहीं हूँ जो मैं सब कुछ कन्फेस करूँ या क्लियर करूँ। तो ये आपसे कह रहे हैं कि तुमको भी पेशेंस नहीं है। <laughs> Spirits please guide message. सवाल पूछ रहे हैं व्यूअर्स, तुम मुझे दर्द में देखना चाहते हो? क्वेश्चन मार्क। तो व्यूअर्स ये आपसे पूछ रहे हैं कि क्या तुम मुझे दर्द में देखना चाहते हो? ऐसा तो नहीं है कि आप किसी और के साथ you know <laughs> आ, किसी और को एंटरटेन कर रहे हो या आपके लिए कोई रिश्ते आ रहे हैं या किसी और को चांस देने के बारे में सोच रहे हो या किसी और से आपकी नज़दीकियाँ बढ़ रही हैं, क्योंकि इनको बहुत दर्द होगा अगर ऐसा होगा, क्योंकि ये आपसे पूछ रहे हैं कि तुम मुझे दर्द देना चाहते हो या तुम मुझे दर्द में देखना चाहते हो, something like that. Okay, message है viewers, stop crying I am annoyed. तो वो आपसे कहना चाहते हैं कि रोना बंद करो, कहीं ना कहीं ये इनको तकलीफ पहुंचा रहा है, इरिटेट कर रहा है, इनको प्रॉब्लम होती है जब आप रोते हो तो। तो मैंने आपसे रीडिंग करते वक्त ही कहा था कि हो सकता है व्यूअर्स आप रोए भी हैं। मैंने कहा था मुझे एक वेट पिलो नज़र आ रहा है, तो हो सकता है आप रोए हैं तकिया पकड़ के या समथिंग, कुछ तकिया पकड़ के नहीं रोए हैं तो भी रोए तो होंगे ना, ऐसा लग रहा है मुझे। यहाँ पे पिलो मुझे नज़र आया इसलिए मुझे तक, आ, रोने का मैसेज मिला था। तो हो सकता है कि आप रोए हैं और इनकी वजह से रोए हैं। और व्यूअर्स यहाँ पे ये जो बात है कि इन्होंने चीटिंग की ही थी या कुछ आपके साथ मिसअंडरस्टैंडिंग हुई थी या कुछ छुपा लिया था, समवेयर व्यूअर्स मुझे ऐसा लग रहा है कि ये कहना चाहते हैं कि इनका अलग पर्सपेक्टिव है, इनका अलग पर्सपेक्टिव है, इनके नज़रिए से देखा जाए तो इनकी सिचुएशन कुछ और थी, ये मजबूरी थी इनकी, इन्होंने चीट नहीं करना चाहा कभी आपको। हाँ कुछ बातें छुपानी पड़ी आपसे, बट वो सब कंडीशन, कंडीशन अप्लाई है वहाँ पर, कोई वजह थी। तो ये आपसे मना कर रहे हैं stop crying I am annoyed, इन्हें नहीं पसंद भाई आप रोए तो प्लीज़ रोना बंद कर दें if you are crying, still if you are crying. देखिए रोना, अगर आप रोते हैं तो आप मेरी बात सुन लीजिए, <laughs> ये तो आपको कह ही रहे हैं, इनकी बात आप मत सुनिए, because अगर ये they don't, they don't, they don't take commands, they give commands. तो व्यूअर्स आप भी, आप भी ऐसे हो सकते हैं that you don't take commands, you give commands. <laughs> ठीक है, यहाँ पर मैसेज आया है, मैं दिल की बात बता तो दूं पर अब देर हो गई है। ओ my God. तो व्यूअर्स ऐसा हो सकता है कि अगर आपने किसी और से बात की है या किसी और को एंटरटेन किया है या किसी और को चांस देने वाले हो या कोई और आपकी लाइफ में आपके क्लोज आ रहा है, तो इनको लग रहा है कि अब देर हो गई, अब मैं दिल की बात क्यों बता दूं, मतलब बता तो दूं मैं, बट अब देर हो गई है ना, अब फ़ायदा क्या हो जाएगा, ये ऐसा कुछ सोच रहे हैं। ओके व्यूअर्स, तो ये थी रीडिंग। आई होप इस रीडिंग से आपको कुछ हेल्प मिली होगी। देखिए रात को सोने से पहले काफ़ी कुछ इमेजिन कर रहे हैं, काफ़ी कुछ इनकी फीलिंग्स भी मिक्स्ड हैं, मिक्स्ड फीलिंग्स हैं। Of course they love you, of course they want to confess their feelings, but they can not, क्योंकि यहाँ पर उनको अपनी पोजीशन की और अपना एटीट्यूड, ईगो की चिंता है। They can not be vulnerable in front of you, in front of you, okay, they don't want to be vulnerable. ऐसा मुझे लग रहा है, वल्नरेबल होना नहीं चाहते। They think that they have a story also, उनको लगता है उनका पर्सपेक्टिव भी है, उनका ओपिनियन भी है, उन्होंने चीट नहीं करना चाहा था, something like that. And they are also feeling very attracted towards you, okay, before they go for sleep, okay. सोने से पहले ये आपके बारे में सोचते हैं तो बहुत अट्रैक्शन फील करते हैं। सोने से पहले हो सकता है घंटों स्टॉक करते हैं, ओके, ऑफर भी करना चाहते हैं, जेन्युइन है इनकी फीलिंग्स, बट यहाँ पर कुछ अपनी कंडीशंस भी समझते हैं कि हैं, ओके। तो व्यूअर्स ये थी रीडिंग। आई होप ये रीडिंग आपको अच्छी लगी है, इससे आपको थोड़ी सी भी गाइडेंस मिली है। इवन अगर वन परसेंट भी इस वीडियो ने आपको हेल्प किया है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना ना भूलें, सब्सक्राइब करें Dream tarot channel को और बन जाएं Dream tarot फैमिली का हिस्सा, क्योंकि मैं ऐसे ही डिफरेंट टॉपिक्स पर रीडिंग प्रोवाइड करती रहती हूँ। रीडिंग्स के दौरान intuitive messages, channel messages and channel songs provide करती हूँ, जो मैं नहीं चाहती कि आप मिस कर पाएँ। इसीलिए सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई वीडियो लेकर आऊँ सबसे पहले आप लोग उसे देख पाएँ, ओके। और आप कमेंट्स में अपने एक्सपीरियंसेस भी शेयर कर सकते हैं। काफ़ी लोग मुझे पूछ रहे थे पर्सनल रीडिंग के लिए, नहीं व्यूअर्स, मैं अभी तक पर्सनल रीडिंग्स प्रोवाइड नहीं करती हूँ, लेकिन मैंने आजकल अपने कमेंट्स में देखा है काफ़ी लोग अपना या किसी और का नंबर दे रहे हैं आपको, ताकि वो आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन दे सके। व्यूअर्स किसी ऐसे फ्रॉड में मत फंस जाइएगा, बिकॉज पहले ही आप किसी स्ट्रेस में अगर हैं और ऊपर से आपके साथ स्कैम हो जाएगा तो फिर आपको गुस्सा आ सकता है, and I don't want you to be aggressive and angry. तो इसीलिए बच के रहें सबसे ऐसे लोगों से जो आपके पैसे हड़प लेना चाहते हैं, ओके। तो चलिए व्यूअर्स, मिलते हैं अगली रीडिंग में, तब तक के लिए बाय एंजल्स।